आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं equation को solve करके दिखाने चाह रहा हूं तो यहाँ पर पहला यह equation x plus y minus 8 by 2 तो यहाँ पर x plus 2y minus 14 by 3 और 3x plus y minus 12 by 11 तो अगर यह इस तरह का 3 equation दिया रहता है तो यहाँ पर equalize करते हैं first two equation को तो यहाँ पर लख्यों को equalize करेंगे पहले first two को यहाँ पर यह इसको और इसको equalize करेंगे तो यहाँ पर लिखी Story equalizing first two equation तो यहाँ पर first two equation को equalize करेंगे तो पहला equation है यहाँ पर x plus y minus 8 divided by 2 और यहाँ पे x plus 2y minus 14 divided by 3 उसके बाद यहाँ पे x plus 2y minus 14 divided by 3 equal to 3x plus y minus 12 divided by 11 अब यहाँ पे ऐसा करना है कि इसको हम solve करते हैं तो cross multiply करने हम पड़ेगा यहाँ पे यह multiply कर सकते हैं उपर निचे तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं 3x plus y minus 8 equal to 2x plus 2y minus 14 इसको हम solve करते हैं तीन में सारे से multiply करेंगे तो यह हो जागा 3x, 3y और यह हो जागा 24 यह हो जागा 2x और 2 into 2 यह हो जागा 4y minus 28 अब यहाँ पे x वाला term जो भी है यह इसको हम बरावर की इधर डियाएंगे तो यह हो जागा 3x plus 3y उसके बाद minus 2x minus 4y और minus 28 plus 24 ठीक है तो यह हो जागा 3 में से 2x गया तो यह हो जागा x और 3 में से 4 गया यह हो जागा minus minus y उसके बाद यह दुनों को अगर घटाएंगे तो यह चाड़ आएगा यह वाला का साइन लेंगे minus 4 इसको एक केशन 1 माल लेते हैं ठीक है उसके बाद अगला जो है इसको हम सॉल्व करें 11 इससे multiply होगा cross multiplication में तो यह हो जागा x plus 2y minus 40 उसके बाद 3 से यह वाले टर्म में multiply करेंगे 3x और प्लस y minus 12 ठीक है तो 3 उसके बाद 11 into x 11 x 11 into 2 और यह जागा 22y और यह 11 को 14 से multiply करेंगे तो 4 1 4 1 4 5 154 आएगा 154 उसके बाद 3 into 3 9 x 3 into y 3y और यह 36 अब x वाला y वाला जो भी इसको इधर लिके आएगे और इसको बड़ावर के उधर तियह हो जाएगा 11 x और 22 y minus 9 x minus 3 y equal to इसको बड़ावर के उधर ले जाएगे 154 minus 36 उसके बाद यहां पर 11 x minus 9 x यह हो जाएगा 2 x उसके बाद यह 22 y minus 3 y यह हो जाएगा 19 y ठीक है और 154 154 minus 36 यह हो जाएगा 8 और 4 में से 3 किया 11 यह 118 तो इसको इकेशन दो माल लेते हैं अब यहां पर simple है x वाले को हटा देते हैं यहां पर x है यहां पर और 2 x है तो x वाले को हम अराम से हटा सकते हैं या फिर y वाले को भी हटा सकते हैं इसके लिए y को आपको 19 से multiply करना पड़ेगा चलिए यहां पर x वाले को हटाते हैं तो यहां पर इसको हम को multiply करना पड़े हो जाएगा 2 से तो यहाँ पर लिखे है multiplying multiplying equation 1 with 2 तो यहाँ पर 2 से multiply करना पड़ेगा तो x minus y equal to 2 into minus 4 तो यह हो जाएगा 2x minus 2y और equal to minus 8 तो हो जाएगा 3rd अब क्या है कि equation 2 और 3 को subtract कर देते हैं तो यहाँ पर लिख देंगे subtracting equation 2 with 3 तो यहाँ पर 2 है 2x plus 19y और 118 और यहाँ पर 3 है 2x minus 2y minus 8 तो यह minus minus से plus minus से plus यह दोनों खतम हो गया और 19y plus 2y और 88 यह 6 हो जाएगा और 1 plus 1 यह हो जाएगा 2 और यह 1 तो 19y plus 2y यह हो जाएगा और 21y equal to 126 तो यहाँ पर लिख देंगे y equal to 126 by 21 अब 21 को अगर हम 6 से multiply करते हैं तो 6 हो जाएगा 6 into 2 12 तो 1 तो यह इसका हो यह 6 से cut जाएगा तो y का value यहाँ पर निकला 6 जो की answer तो इस तरह से y का value मैंने निकला हो, y का value हम किसी equation put कर देंगे तो यहाँ पर लिखिए putting y value in equation 1 तो equation 1 जो है निकाले है x minus y minus 4 तो x minus y equal to minus 4 x minus y equal to minus 4 और y का value यहाँ पर 6 तो y का value यहाँ पर 6 तो यहाँ पर x equal to minus 4 plus 6 तो 6 में से 4 गया 2 तो x का value यहाँ निकला यहाँ पर 2 जो की answer ठीक है तो x का value यहाँ यहाँ पर 2 y का value 6 यहाँ पर निकला तो इसी तरह से हम निकलते हैं और जो भी दिया रहता है question को ठीक है तो इस तरह का अगर और जो भी solve करने के बाद equation बनाकर simple equation simplify करने के बाद question x or y का value find out करते हैं तो इसी तरह solve के जाता है इस तरह के equation को तो मैं ऐसा करता हूं कि यह वीडियो आपको समझ में आ क्या होगा तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में नए topic के साथ Thank you